जितिया व्रत की आप सभी हमारी माताओं बहनों को हार्दिक शुभकामनाएँ। दोस्तों, इस बार जितिया व्रत 22 सितंबर रविवार के दिन निर्जला व्रत रखेंगी हमारी बहनें माताएँ और इस दिन पानी की एक घूंट तक नहीं पीनी है। और ख़ासकर हमारे एक लोक कहावत है, झिंगली फुलाने के समय कथा कही जाती है। बिल्कुल सही सुना आपने। इसका मतलब होता है प्रदोष काल, यानी सूर्यास्त के 45 मिनट पहले से 45 मिनट बाद तक। लेकिन हम आपको शास्त्र सम्मत उपाय टाइम टेबल बताएंगे। वैसे तो इस बार कन्फ्यूजन हो गया है टाइम को भी लेकर, क्योंकि हमारे पंचांग कुछ और कहते हैं, पतरा कुछ और कहते हैं। लेकिन एक बात जान लें कि अष्टमी तिथि का उपवास जितिया जो किया जाता है वो सप्तमी के साथ अष्टमी तिथि को नहीं किया जाता है। अष्टमी में अगर सूर्य उदय हो रहे हैं अष्टमी तिथि में, तो इसी दिन व्रत करने का विधान है। और 22 सितंबर को जितिया है दोस्तों। इसके साथ ही इस दिन शुभ मुहूर्त, पूजा का शुभ मुहूर्त, जब आप शाम में पूजा करेंगी, शाम में चार बजकर अट्ठाईस मिनट से सात बजकर बत्तीस मिनट तक का शुभ मुहूर्त है पूजा का। इसमें भी मीन लग्न है, आ, उसका भी समय आप हमने वैसे दे दिया, आप देख सकते हैं। मीन लग्न है इस समय रविवार के दिन पाँच बजकर सैंतीस मिनट से सात बजकर पाँच मिनट तक। आप इस बीच भी पूजा कर सकते हैं, आगे से तैयारी करके रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। विधि विधान आपके घर में आपके कुल देवताओं की जैसी पूजा होती है, आपकी सासू माँ जैसे करती हैं, बिल्कुल वैसे ही कीजिए। दूसरों की बातों पे मत चलिए, क्योंकि एक होता है लोकमत और ये व्रत लोकमत से किया जाता है। आप कथा सुनिए, लेकिन पूजा पद्धति अपने घर के अनुसार ही कीजिएगा। पारना का शुभ मुहूर्त है तेईस सितंबर यानी सोमवार के दिन। वैसे हमने शुभ मुहूर्त तो बताया है, लेकिन एक बात जान लें कि सोमवार के दिन नौवीं तिथि डेढ़ बजे तक है, तो आप दोपहर डेढ़ बजे के पहले आपको पारना कर लेना है। और पारना करेंगी डलिया के खीरा से, या फिर अगर आपके घर में उठगन का प्रचलन है तो उससे करेंगी। वैसे आप अपनी सासू से ज़रूर बात कर लें। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे।